Hello everyone, welcome back. मैं हूं नितिन सोनी और आज हम वीडियो से रिलेटेड एक पूरी क्लास समझने वाले हैं कि figma में एक video prototype हम कैसे बना सकते हैं, कोई भी website में हम वीडियो ऐड कैसे कर सकते हैं और वीडियो के जितने भी प्रोटोटाइपिंग के स्टेट्स होते हैं, जैसे hover पे वीडियो प्ले होना, ऑटोमेटिकली वीडियो प्ले होना और विद कंट्रोल्स वीडियो प्ले होना, ये सारी स्टेट आज हम डिज़ाइन करके देखेंगे। पूरा prototype आपको मैं डीप लेवल समझाऊंगा, लेकिन शर्त इतनी है कि आपको ये वीडियो पूरी देखनी है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। And without any further delay let's get into the classroom. Welcome back. तो वीडियोस की सारी कंडीशंस, सारे प्रोटोटाइपिंग आज की क्लास में हम सीखेंगे। सो, यहाँ पर मैंने अपना लेआउट ओपन कर रखा है, तो लेआउट पूरा डिज़ाइन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो से रिलेटेड है। वीडियो के सारे कंट्रोल्स कैसे काम करेंगे और hover पे कैसे काम करेगी एंड autoplay कैसे काम करेगा, म्यूज़िक कैसे डलेगा, वीडियो से रिलेटेड जितनी भी प्रोटोटाइपिंग की प्रॉपर्टीज़ हैं वो सब हम आज इसमें क्लियर कर लेंगे। जैसे कि अभी हमें पहले काम करना है हेडर पे, तो हेडर पे एक कंडीशन मैं चाहता हूँ कि मेरी वीडियो सबसे पहले यहाँ पर आए और autoplay चलती रहे। जैसे ही मेरा पेज लोड हो autoplay चले, लेकिन फोर्सफुली मैं उसको स्टॉप और प्ले कर पाऊँ। इसके लिए सबसे पहले एक काम करते हैं, प्ले और पॉज का मेरे पास ऑलरेडी बटन है जिसको मैंने फ्रेम में डाल रखा है। यहाँ पे ग्रुप नहीं किया हुआ है, फ्रेम कर रखा है, दोनों को फ्रेम ले रखा है। और यहाँ से मैं अभी इसको एक कंपोनेंट क्रिएट कर देता हूँ एंड इसमें मैं वेरिएंट ऐड कर दूंगा। और ये जो मेरी लेयर है यहाँ से मैं ये पॉज का आइकन उठा लूँगा, कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे जाके इसको पेस्ट कर दूंगा। एंड ये वाला जो मेरा आइकन है प्ले वाला, उसको मैं डिलीट कर दूंगा। तो यहाँ पर मेरे ये वेरिएंट और एक पूरा कंपोनेंट क्रिएट हो चुका है। अब ये वर्क कैसे करेगा वो भी हम देखेंगे। तो यहाँ पर हमारा एक कंपोनेंट की प्लानिंग तो हो चुकी है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ये कंपोनेंट मेरा बन चुका है, इसको हम साइड में रखते हैं। और यहाँ से ये जो मैंने बॉक्स बना रखा है इसको मैं कमांड सी और कमांड वी एक और मैं बना लूँगा और बाहर की तरफ ले आऊँगा। इसमें मैं बेसिकली वीडियो प्ले कराने वाला हूँ। वीडियो किस तरीके से काम करेगी देखते हैं। तो यहाँ से आपको जाना है फिल में और सॉलिड की जगह पे आपको करना है वीडियो। ये वीडियो फीचर आपके पास तब एक्टिवेट होगा जब आपके पास परचेज्ड सब्सक्रिप्शन होगा। अदरवाइज़ मेरी एक क्लास है जहाँ पे मैंने तरीका बताया है कि फ्री में आप कैसे पेड वर्जन ले सकते हो, तो वो भी आई बटन पर है, आप वहाँ से भी उसको एक्सेस कर सकते हो। तो ये भी आपका डाउट यहाँ पर क्लियर हो जाता है। तो यहाँ से मैं आ जाता हूँ वीडियो पे और यहाँ से आप वीडियो चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं अभी कोई भी एक वीडियो ले लेता हूँ। ये सारी वीडियो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी हैं, आप भी पेक्सल से डाउनलोड कर सकते हैं अगर फ्री चाहिए, पेड भी काफ़ी जगह पे अवेलेबल होती हैं। तो यहाँ से मैंने वीडियो सेलेक्ट कर ली है। जो यहाँ पे प्रॉपर्टी है फिल, इसको मैं कर दूंगा क्रॉप क्योंकि मुझे थोड़ी सी ऊपर की तरफ चाहिए। तो इस तरीके से मैंने इसको कर दिया यहाँ पर। लेकिन यहाँ पे भी थोड़ा सा स्पेस इसमें शो कर रहा है, तो इसके लिए मैं क्रॉप पे दोबारा जाऊंगा। क्रॉप सेलेक्ट कर लिया मैंने। क्रॉप सेलेक्ट करने के बाद मुझे ये ऊपर की तरफ चाहिए थोड़ी सी, तो मैंने इसको ऊपर कर दिया एंड यहाँ से इसको क्लोज कर दिया।
तो यहाँ पर मेरी वीडियो तो इंपोर्ट हो गई है, लेकिन कंट्रोल्स कैसे आएंगे वो भी मैं आपको बताता हूँ। आपको जाना है prototype में और इसको सेलेक्ट करना है। तो वीडियो की प्रॉपर्टी आप यहाँ देख सकते हो। तो यहाँ पर पहली प्रॉपर्टी है autoplay. जैसे ही आपका पेज लोड होगा ये वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगी। और ये है आपका लूप, यानी कि वीडियो की जब लेंथ खत्म हो जाएगी तो दोबारा से शुरू से वो चालू हो जाएगी। तो लूप मैं यहाँ पे ख़त्म कर सकता हूँ, लेकिन अभी बैनर है तो बैनर में लूप चला रहने देंगे। अगर वीडियो में साउंड है तो उसको भी आप ऑन ऑफ कर सकते हो। तो ये सारी वीडियो की प्रॉपर्टीज़ हैं। अभी अप्लाई कैसे होंगी वो भी देख लेते हैं। सो यहाँ पे मुझे कंडीशन ये बनानी है कि जब भी मैं लोड कर रहा हूँ तो ये यहाँ पे ऑटोमेटिकली वीडियो प्ले हो, लेकिन फोर्सफुली मैं इसको प्ले और पॉज कर पाऊँ। तो मैंने जो यहाँ पे एक कंपोनेंट बनाया है सबसे पहले उसको यहाँ पर लेके आते हैं। तो असेट में जाएंगे, यहाँ पे हमारा ऑलरेडी क्रिएटेड है ये वाला, तो यहाँ से मैं इसको बाहर की तरफ लेके आ चुका हूँ और इसको मैं, सॉरी अभी हम डिज़ाइन पे ही जाएंगे, prototype पे कुछ नहीं करना है, इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ एंड इन दोनों को पकड़ के मैं एक कंपोनेंट बना देता हूँ और कंपोनेंट बनाने के बाद एक वेरिएंट भी ऐड कर देता हूँ। अब कंपोनेंट में प्रॉपर्टीज़ क्या देनी है उस पर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। पहले मैं बोलता हूँ कि autoplay चले, लेकिन जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूँ तो पॉज हो जाए। तो पॉज वाला सेक्शन भी हमें बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर हम डबल क्लिक करेंगे वीडियो की प्रॉपर्टीज़ हमें मिल जाएंगी। तो यहाँ पे वीडियो की प्रॉपर्टीज़ शो कर रही है autoplay, तो इसको हमें अनटिक करना है क्योंकि यहाँ पे हमें प्ले नहीं कराना है। तो यहाँ पे आपका अनटिक है और यहाँ पे टिक है, तो आप समझ ही गए होंगे कि यहाँ से पहले प्ले होगी, लेकिन अब मैं इसको ट्रिगर दूंगा तो ये पॉज भी हो जाएगी। कैसे होगी वो भी देखते हैं। prototype में ही रहेंगे अभी हम, और इसको हम सेलेक्ट करेंगे बटन को और इसको ट्रिगर देंगे यहाँ का, एंड यहाँ पे ऑन क्लिक रहेगा, सारी प्रॉपर्टीज सेम रहेंगी, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है, और इसको हम बंद कर देंगे। और यहाँ से मैं इसको दूंगा ट्रिगर इस वाले का, ठीक है। और यहाँ पे दोनों ही प्ले के आ रहे हैं अभी बटन, तो हमने इसको कंपोनेंट बनाया था तो यहाँ से हम इसका वेरिएंट चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इस कंपोनेंट को सेलेक्ट कर लेंगे और डिज़ाइन में जाएंगे एंड यहाँ पे वेरिएंट थ्री हम कर देंगे। तो यहाँ पे दो वेरिएंट हमने बनाए थे, एक ये वाला और एक ये वाला। तो बेसिकली ये autoplay हो रखी होगी तो मुझे इसे प्ले नहीं करना है, पॉज करना है। तो यहाँ से मुझे ये चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे हमारा वेरिएंट थ्री और यहाँ पे हमारा वेरिएंट टू आएगा, क्योंकि जब वीडियो स्टॉप होगी तब मैं उसको बोलूँगा कि इसको आप प्ले करो। तो हमारा ये भी कंपोनेंट यहाँ पे तैयार हो चुका है एंड वीडियो वाला कंपोनेंट हम यहाँ से उतार लेंगे। तो जितने भी कंपोनेंट हमने बनाए हैं उनको साइड में रख देते हैं एंड यहाँ से वीडियो वाला ले लेते हैं। तो वीडियो को आप इस पे रख दें सिंपली, और इसको हम ले जाएंगे सबसे पीछे। कमांड ऑप्शन ब्रैकेट के साथ मैं इसको पीछे लेके गया और इसको मैंने अलाइन कर दिया प्रॉपरली। अब ये लेयर यहाँ पे मैंने क्यों रखी है वो भी बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे ब्लैक पे ब्लैक थोड़ा मर्ज हो रहा है, तो मैं चाहता हूँ कि वीडियो के ऊपर थोड़े इफेक्ट भी लगाए जाएँ। तो वीडियो के इफेक्ट अगर लगाने हैं तो यहाँ पे मैंने इसको कर दिया लीनियर, एंड लीनियर पे इसको मैंने कर दिया रेड, एंड यहाँ पे भी इसको मैं रेड ही कर दूंगा, एंड यहाँ से इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी और डाउन कर लेंगे, एंड इसके साथ थोड़ा सा प्ले करना पड़ेगा हमें। इस तरीके से हम इसको रख सकते हैं।
तो यहाँ पर जो हमारी बैनर की वीडियो है वो बन चुकी है। इसके बाद एक फाइनल प्रीव्यू देख लेते हैं किस तरीके का हमारा बैनर दिखेगा। तो अभी ये लोड हो रहा है, मैं कुछ भी क्लिक नहीं कर रहा हूँ इसमें, एंड हमारी वीडियो प्ले हो रही है एंड ये इफेक्ट भी बहुत प्यारा आ रहा है और मैं इसको पॉज भी कर पा रहा हूँ एंड अगेन प्ले भी कर पा रहा हूँ। तो एक कंडीशन हमने ये अचीव कर ली जब भी हमें बैनर में कोई वीडियो लगानी है और अगर उसको कंट्रोल करना है तो कंट्रोल भी हमने यहाँ पे सीख लिए हैं। अब बात आती है hover की कि hover में हम किस तरीके से इसको ऐड ऑन कर सकते हैं। तो ये जितने भी प्लेस होल्डर है इसमें सब हम वीडियो डालेंगे जो hover पे चलेगी और उसमें एक और स्पेशल कमांड होती है वो मैं आपको बताऊंगा जब मैं इसमें वीडियो डालूंगा। तो वीडियो डालने के लिए मैं इस प्लेस होल्डर को बाहर निकाल लूँगा, एक प्लेस होल्डर को, एंड यहाँ पे हम डालेंगे अपनी वीडियो। तो अगेन यहाँ पे मैं फिल पे जाता हूँ एंड वीडियो पे जाता हूँ और वीडियो मैं यहाँ से डाल देता हूँ इसमें। अभी के लिए मैंने ये वाली वीडियो डाल दी है इसमें एंड इसको मैं बना देता हूँ कंपोनेंट। कंपोनेंट बनाने के बाद इसमें मैं वेरिएंट ऐड कर दूंगा एंड वेरिएंट ऐड करने के बाद पहले मैं इसकी कंडीशन देखता हूँ क्या है। इस पर डबल क्लिक करूँगा और prototype पे जाऊँगा तो यहाँ पे इसने दिखाया है autoplay. Autoplay पहले हमें ये बंद ही चाहिए, वीडियो इमेज की तरह चाहिए तो प्ले नहीं चाहिए हमें। जैसे ही लोड होगा तो ये प्ले नहीं होगी। इस पे हम कहते हैं ये हमें प्ले वाला कंट्रोल इस पर चाहिए, autoplay, ठीक है। जैसे ही मैं hover ले जाऊँ तो ये चलनी शुरू हो जाए, यही कंडीशन है। अब इसमें हमें प्रोटोटाइपिंग करनी है तो यहाँ से इसको हम prototype को कनेक्ट कर देंगे। अब ऑन क्लिक की जगह वाइल होवरिंग हो जाएगा एंड सारी प्रॉपर्टीज़ आपकी will remain same. तो आपका ये भी तैयार हो चुका है एंड यहाँ से मैं इसको बाहर उतार लूँगा एंड यहाँ पे इसको लेके आ जाऊँगा। अब इसमें एक चीज़ और है कि इसी कंपोनेंट को बार-बार मैं कैसे यूज़ करूँ, दोबारा मैं यही सारी प्रैक्टिसेस करूँ या कोई और शॉर्ट तरीका भी है। बिल्कुल इसका शॉर्ट तरीका है। आपको क्या करना है, इसी को कॉपी कर देना है तीन चार बार। तो ये मैंने तीन बार कॉपी कर दिया। अब आपको कुछ नहीं करना, सिंपल एक वीडियो आपको यहाँ पे चेंज करनी है। आप फिल्म में जाएंगे और यहाँ से चेंज वीडियो, तो यहाँ से मैंने दूसरी वीडियो डाल दी एंड इस वाले को भी मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से मैंने अलग वीडियो डाल दी। तो यहाँ पे सारी मैंने वीडियो डाल दी है। अब देखते हैं ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो मैं यहाँ से करता हूँ प्ले अपना prototype एंड प्ले करने के बाद ऊपर वाला तो हमने चेक कर ही लिया था एंड now हम ये भी चेक करेंगे। अब इसमें आप एक चीज़ देख रहे हो कि जहाँ पे भी मैं अपना hover छोड़ रहा हूँ ये वीडियो वहीं पे ही रुक रही है, यानी कि ये शुरू से नहीं चल रही है बार बार, ये वहीं पे रुक जाती है जहाँ से मैं अपना कर्सर हटाता हूँ। तो ये भी एक प्रॉपर्टीज़ के अंदर होती है। Hover पे सारी चल रही हैं लेकिन आप देख रहे होंगे hover जैसी हटाता हूँ वहीं पे ही पॉज हो जाती है ये। तो उसकी प्रॉपर्टी क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ अगर आपको ये चीज़ चेंज करनी होगी तो।
तो आप जाएंगे अगेन अपने कंपोनेंट में और कंपोनेंट में आप चेक करेंगे, यहाँ पे prototype में जाएंगे एंड जो आपने यहाँ पे वाइल होवरिंग दिया है तो यहाँ से आप एक ये टिक देख सकते हो रीसेट वीडियो स्टेट। अगर रीसेट आप कर दोगे तो बार बार hover पे नए तरीके से वो वीडियो शुरू होगी। तो ये भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो एज़ पर दी कंडीशन। तो वीडियो का सही यूज़ हम कैसे कर सकते हैं आप सब लोग खुद इमेजिन कर सकते हैं और बैनर में भी मैंने आपको डाल के बता दिया। और अगर आपका कोई ऐसा फीचर है जहाँ पे आप hover पे दिखाना चाहते हो तो वो भी हमने दिखा दिया। तो ज़्यादा से ज़्यादा मैंने वीडियो की स्टेट्स यहाँ पे कवर करने की कोशिश की हैं और prototype की जितनी भी वीडियो प्रॉपर्टीज़ थी वो सब आपके साथ मैंने share की है। इवन इसमें आप म्यूज़िक भी ऐड कर सकते हो, वो भी मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो आज की इस क्लास में सिर्फ इतना ही।
I believe कि वीडियो इम्प्लीमेंटेशन से रिलेटेड सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए हों। Figma में हम वीडियो किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं आपको बहुत ही क्लियर हो गया हो ये। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को और share करें वीडियोस को। Thank you so much.